Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, ये GS-2 Lecture series का फोर्टी फोर्थ नंबर लेक्चर है, यानी चौवालीसवां नंबर लेक्चर है। आज हम लोग Disability के बारे में पढ़ने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाला है, स्टार्ट से लेकर के लास्ट तक देखिएगा। साथ ही मैं इतना कह दूं कि ये Disability जो है, person with disability का जो टॉपिक है, एक बहुत ही मेंस स्पेसिफिक टॉपिक है, इसलिए उसको ध्यान से पढ़िएगा। आशा है कि इससे पहले जो भी वीडियो आए हैं फ्रेंड्स, आप सबने उसको देखा होगा, उसके नोट्स बना लिए होंगे। अगर आपने ऐसा नहीं किया है तो GS-2 नाम से Playlist बना हुआ है, जाइए और उसके वीडियो को देखिए और उसके नोट्स को जो भी आपने नहीं बनाया उसको बना लीजिएगा। अगर इससे 1% का भी फायदा हो रहा है, थोड़ा भी ज्ञान बढ़ रहा है, लग रहा है कोर्स सही से कंप्लीट हो रहा है, चल रहा है, तो इसको शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो इसको शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही लाइक तो एक बनता ही है, और जब भी क्वेश्चन पूछता हूं तो कमेंट बॉक्स में आंसर लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा। ओके, तो आइए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। फ्रेंड्स, Disability एक ऐसा कंडीशन है जिसमें आदमी बॉडी या माइंड के लेवल पे इम्पेयर्ड हो जाता है, उसको कठिनाई होती है कॉमन एक्टिविटीज़ करने में, कुछ सर्टेन एक्टिविटीज़ करने में, तो एक तरीके से एक्टिविटी का लिमिटेशन भी हो जाता है। साथ ही उसके आसपास की जो दुनिया है उससे वो इंटरेक्ट नहीं कर पाता है या पार्टिसिपेट उसमें सही तरीके से कर नहीं पाता है। तो ये ओवरऑल जो है Disability का एक मीनिंग है। अगर इसको आप सही से डिफाइन करना चाहें तो मैंने डेफिनेशन यहाँ पे लिखा हुआ है। देखिए इसको डिफाइन कैसे कर सकते हैं। A disability is any condition of the body or mind that makes it more difficult for the, the person with the condition to do certain activities and interact with the world around them. ठीक है, ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। ओके, देखिए सबसे बड़ी बात क्या होती है कि Disability को, अ, स्पेशली, अ, जो डिसेबल्ड पीपल होते हैं उसको स्पेशली एबल्ड भी बोलते हैं, है ना, डिफरेंटली एबल्ड भी बोलते हैं। पहले विकलांग बोलते थे, है ना, तो एक उनको उनकी गरिमा को बनाए रखने के लिए प्रधानमंत्री मोदी ने उस शब्द को बदल करके दिव्यांग कर दिया। ठीक है, चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं डेटा क्या कहता है। देखिए, national draft policy on disability 2022 में बनाई गई थी भारत में। उसके, उसके, उस, उसके बेसिस पे उन्होंने क्या किया, सेंसस 2011 का रिपोर्ट लिया और उसके बेसिस पे उन्होंने कुछ डेटा दिए। ठीक है, इन्होंने क्या कहा कि भारत में 2.68 करोड़ यानी 2.68 करोड़ पीपल जो है वो क्या है, डिसेबल्ड है, यानी कि टोटल पॉपुलेशन का 2.21%, 2.21% व्यक्ति जो है क्या है, डिसेबल्ड है। और साथ ही 7.62% जो पॉपुलेशन है वो 0 से 6 ईयर के अंडर में आता है। ठीक है, 0 से 6 साल के बच्चे, ऐसे बच्चे 7.62 है, है ना, 62% है जो डिसेबल्ड है। <coughs> अगर मैं मेल्स और फीमेल्स के लेवल पे बात करूं तो 1.5 करोड़ मेल और 1.18 करोड़ फीमेल जो है वो डिसेबल्ड है। साथ ही पॉपुलेशन जो 69% डिसेबल्ड का है वो रूरल एरिया में देखा जाता है, यानी कि रूरल एरिया में ज़्यादा पॉपुलेशन जो है क्या है, डिसेबल्ड डिसेबल्ड लोगों का पाया जाता है। सिक्किम एक ऐसा स्टेट है जहाँ पे सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन जो है डिसेबल्ड लोगों की वो देखी गई है, ठीक है। ये भी एक रिपोर्ट है सिक्किम। चलिए अब हम एक चीज़ और बता दें कि पूरा दुनिया की अगर हम बात करें तो पंद्रह परसेंट लोग जो हैं वो क्या है, डिसेबल्ड है। तो ये डेटा एक मोटा मोटी आप इसको लिख सकते हैं, याद रख सकते हैं, ठीक है। वीडियो पॉज करके नोट जरूर बना लीजिएगा, बार बार मैं ये बात कहता हूँ क्योंकि वीडियो के बाद में वही होगा जिसको आप देख करके याद कर पाएंगे, ठीक है। तो नोट्स जरूर बनाते चलिएगा। देखिए डीपीएसपी जो है, directive principle of space state policy, उसमें क्या है, directive principle of state policy में आर्टिकल 41 क्या कहता है कि state shall make effective provision for securing right to work, education and public assistance for unemployed, old age, sick and disabled person within the limits of economic and, and economic capacity and development. मतलब राज्य को अपनी इकोनॉमिक कैपेसिटी और डेवलपमेंट के आधार पर उसके जो सिटीजन हैं, उसके जो रहने वाले लोग हैं, वहाँ पे जो अनएम्प्लॉयड हैं, ओल्ड एज हैं, जो बीमार व्यक्ति हैं, जो डिसेबल्ड पर्सन है, दिव्यांगजन हैं, उनकी उनकी राइट टू वर्क को, उनके एजुकेशन को, उनके पब्लिक सहायता के लिए की की व्यवस्था को, ठीक है, सिक्योर करने की आवश्यकता है और स्टेट को इसके लिए जो है स्पेशल कुछ इफेक्टिव प्रोविजन जो है करना जरूरी है। ये नीति निर्देशक तत्व है, ठीक है, डायरेक्टिव प्रिंसिपल है। तो आर्टिकल 41 इसकी बात करता है, तो इसको भी आप नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए एक चीज़ और मैं बता दूं कि आपको पता होगा कि देखिए लिस्ट, अब जैसे मैंने आपको कहा कि state list, current concurrent list, list, centre list और जो बच जाता है वो रेसिडुअरी में जाता है। तो इस तरीके से जो relief of disabled and unemployment है वो किसके है, सेवेंथ शेड्यूल के अंदर स्टेट सब्जेक्ट, यानी स्टेट इसके ऊपर लॉ बनाता है, स्टेट ही इसके ऊपर सारी कुछ देखभाल का काम करता है, ठीक है। तो ये भी एक फैक्ट जो है उसको आप याद रखिएगा कि स्टेट स्टेट का सब्जेक्ट है होता है ये। चलिए अब एक चीज़ और मैं बता दूं कि जो टाइप ऑफ Disability है इसके बारे में भी समझ लीजिएगा, क्योंकि कई बार जो है इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आ जाता है कि अगर मैं बात करूं कि टाइप ऑफ Disability में किसका किसका नाम लेंगे, तो जैसे मैं बता दूं ऑटिज्म है, ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर, जिसमें मानसिक रूप से बच्चा जो है वो बीमार हो जाता है, चिड़चिड़ा हो जाता है, बहुत ज़्यादा बदमाश हो जाता है, वो अनकंट्रोलेबल तरीके से बदमाशी करता है, है ना। इसके अलावा जो है ब्लाइंडनेस हो गया, सेरेब्रल पाल्सी हो गया, ये भी मेंटल एक तरीके का जो है डिसऑर्डर है, है ना, Disability है। इसके अलावा क्रॉनिक न्यूरोलॉजिकल कंडीशन हो गया, डीफ ब्लाइंडनेस हो गया, हीमोफीलिया, इसको याद रखिएगा, हीमोफीलिया जो है वो भी Disability में आता है, ब्लड का बीमारी है, ठीक है। हीमोफीलिया हो गया, हियरिंग इंपेयरमेंट हो गया, इंटेलेक्चुअल Disability, लेप्रोसी, ठीक है, लोकोमो locomotor disability, low vision, mental illness, muscular dystrophy, है ना। उसके बाद में multiple sclerosis, specific learning disability, speech and language disability, thalassemia, multiple Disability, ये सब चीज़ें जो हैं वो आप याद, एक बार इसका लिस्ट आप देख लीजिएगा, इसको जो है आप ध्यान में रखिएगा। मैं ये इसलिए कह रहा हूँ कि Prelims में इससे रिलेटेड क्वेश्चन कई बार आ जाते हैं। मान लीजिए पूछ देगा कि इसमें से कौन सा जो है वो स्पेशली एबल्ड वालों Disability के इसमें नहीं आता है, तो आपको पता होना चाहिए। कई बार आप कंफ्यूज हो सकते हैं कि थैलेसीमिया, हेमोफीलिया जो तो खून से रिलेटेड बीमारी है, ये Disability कैसे हो सकता है, तो उसमें आप कंफ्यूजन हो सकती है। तो ये लिस्ट को एक बार पढ़ लीजिएगा सही से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए इसके बाद में आता है कि what are the different issues faced by the disabled people. देखिए डिसेबल्ड पीपल के द्वारा विभिन्न स्तरों पे जो है कुछ इशू फेस किए जाते हैं। उसमें पहला है एजुकेशन लेवल पे जो इशू फेस किए जाते हैं, वो कहते हैं कि lower percentage of disabled educated. ठीक है, ऐसे परसेंटेज जो है लोअर हैं, जो लोग एजुकेटेड हैं, जो डिसेबल्ड हैं, उनका परसेंटेज जो है वो बहुत लोअर है। बात अगर करें तो सिर्फ चौवन परसेंट डिसेबल्ड पीपल जो है वो एजुकेटेड है, समझ रहे हैं, आधा ही है जो पढ़े लिखे लोग हैं, समझिए। उसके बाद में कहते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर के लेवल पे भी जो इशू देखने को मिलता है, lack of disable disable friendly infrastructure, ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर जो डिसेबल्ड लोगों को आसानी हो पहुंचने में, वहाँ पे रैंप नहीं होगा, वहाँ पे लिफ्ट देखने को नहीं मिलेगा, तो इन सब चीज़ों का जो है इंफ्रास्ट्रक्चर देखने को मिलता है, समझ में आया। तो अगर इस चीज़ की कमी है तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर इशू है। और एक्सेसिबिलिटी की भी इशू होती है, कई बार होता है तो जल्दी से एक्सेस नहीं हो पाता। जैसे मान लीजिए कोई हॉस्पिटल है, वहाँ पे कोई विकलांग गया है, उसको जाने के लिए व्हील चेयर चाहिए मान लीजिए, तो व्हील चेयर है अवेलेबल, लेकिन जहाँ उसको चाहिए उस जगह पे नहीं, एक्सेसिबल नहीं है। मान लीजिए उसको आँख के डिपार्टमेंट में काम है, लेकिन व्हील चेयर पड़ा हुआ हार्ट वाले डिपार्टमेंट में, बात समझ रहे हैं, तो है लेकिन उसको एक्सेसिबल नहीं हो रहा, तो एक्सेसिबिलिटी की भी कमी देखी जाती है, तो ये भी एक इशू है। तीसरा जो है पॉइंट इसमें वो कहते हैं कि एम्प्लॉयमेंट इशू देखा जाता है, कि कहते हैं कि जो डिसेबल्ड पर्सन है, ऐसा देखा गया है कि अधिकांशतः जो है डिसेबल्ड पर्सन लोग हैं वो पुअर हैं, वो गरीब हैं, क्योंकि उनको जो है एम्प्लॉयबल एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटी ही नहीं मिलती है। So lack of employment opportunity cause them to be poor, ठीक है, पुअर रहने को मजबूर कर देते हैं। इसके अलावा एटीट्यूडनल इशू भी देखा जाता है। समाज में आप देखिएगा कि इनको चैरिटी या सिंपैथी की नज़र से देखा जाता है, आहा हा कैसे हो गया ऐसे, बहुत दुख की बात है। नहीं, ऐसा मत कीजिए, वो सिंपैथी के पात्र नहीं है, वो आपके साथ कंधे से कंधे मिलाने के लिए तैयार हैं। उसको बिल्कुल इक्वलिटी का दर्जा दीजिए, उसको सिंपैथी मत दिखाइए, उसको चैरिटी मत की जरूरत नहीं है। उसको ज़रूरत है कि आप उसके साथ प्रतिस्पर्धा कीजिए, आप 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 उसके साथ जो है कदम से कदम मिला के चलिए, समझ गए इस चीज़ को। तो सिंपैथी चैरिटी की जरूरत नहीं है। निगेटिव एटीट्यूड ऑफ डिस्क्रिमिनेशन देखा जाता है, कई बार देखा जाता है कि अगर कोई व्यक्ति डिसेबल है तो उसके एबिलिटी पे जो है हम डाउट करने लग जाते हैं, समझ गए, तो ये भी एक इशू देखने को मिलता है। सोशल स्टिग्मा देखने को मिलता है, किसी व्यक्ति को अगर Disability है, लिप्रोसी हो गया, समझ रहे हैं, अगर किसी को लिप्रोसी है तो उस व्यक्ति के घर में आदमी जो है शादी करने से मना करता है, समझ रहे हैं, ये भी चीज़ होती है। कई बार आप देखिएगा कि किसी व्यक्ति को अगर लिप्रोसी हो गया है या फिर कोई ऐसी मेंटल बीमारी है उसके घर में, तो उसके घर में शादी नहीं होगा, उसके घर में लोग आना जाना कम कर देते हैं। सोशल स्टिग्मा, लोग नाम बिगाड़ देते हैं, किसी का पाँव अगर डिसेबल्ड है, पोलियो हो गया है तो उसको लंगड़ा लंगड़ा कह के बुलाएंगे, उसके मुंह पे बुलाते हैं, अबे लंगड़े इधर आ, this is not right way. आप एक सभ्य समाज के लोग हैं, ठीक है, ias बने ना बने वो बाद की बात है, ठीक है, लेकिन सबसे पहले अच्छा इंसान बनना है आपको, तो पहले तो वाणी को सुधारिए, ठीक है, समझ गए। वाणी एक अमोल है, जो कोई बोले जान, हिये तराजू तौल के तब मुख बाहर आनी। वाणी अमोल है, उसको तौल के बाहर लाइए, समझ गए, या कैसा कहा जाता है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। तो फिर है इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स। देखिए इस सब की वजह से क्या हो जाता है, उनको इन्फीरियर फील होता है, उनको लगता है कि मैं कमजोर हूँ, मैं, मैं मजबूत नहीं हूँ, मैं इन लोगों से प्रतिस्पर्धा नहीं कर सकता। तो डिसेबल्ड को अगर ऐसा फील नहीं कराना है, तो ये भी चीज़ जो है एक एटीट्यूडनल इशू देखा जाता है। समझ गए इस चीज़ को। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है वो कहते हैं कि poor data collection and statistics, इनके बारे में डेटा का कलेक्शन ही कम है, <coughs> ठीक है, स्टैटिस्टिक्स की क्या, क्या देखी गई है, कमी देखी गई है। इसके अलावा lower political represent, political representation बहुत कम है, लेस देन वन परसेंट, वन एक परसेंट से भी कम है। इतने बड़े देश में अगर दो, दो से ज़्यादा, टू पॉइंट कितना बता दिया मैंने, टू पॉइंट, टू पॉइंट, हाँ, टू पॉइंट, हाँ, two point two one percent, good, two point two one percent people अगर हमारा डिसेबल्ड है और वहाँ पे हम सिर्फ एक परसेंट से भी कम व्यक्ति को जो हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं, दिस इज नॉट गुड, ठीक है। दो पॉइंट टू वन परसेंट तो कम से कम दो परसेंट तो रहने दीजिए, एक परसेंट से भी कम है, ठीक है, अभी जितना है उतना और होने की जरूरत है। तो ऐसे लोगों का जो है पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन जो है नहीं हो पाता, इसलिए उनकी आवाज़ जो है सही जगह तक नहीं पहुंच पाती है। साथ ही इनके ऊपर फोकस ही नहीं किया जाता है। जब चुनाव होता है उस टाइम पे जो मैनिफेस्टो बनाती है डिफरेंट पार्टियां, उनमें इनके ऊपर फोकस ही नहीं किया जाता है। ये अलग बात है कि ये स्टेट सब्जेक्ट है, लेकिन स्टेट के चुनाव में भी इनका जो है मैनिफेस्टो में कहीं चर्चा जनरली नहीं किया जाता है। चलिए अगला है गवर्नेंस का इशू। देखिए no focus on prevention and early intervention, कोई फोकस ही नहीं जाता है उनके जो रोकथाम के लिए या कुछ अर्ली इंटरवेंशन हो, कुछ सही से उसका जो है इलाज हो सके, इसके बारे में कुछ जो है गवर्नमेंट की तरफ से भी जो है कोई फोकस नहीं दिया जाता है। ये भी एक इशू देखने को मिलता है। अगला इसमें ही कहते हैं कि focusing only syndromic cure, syndromic cure हम लोग करते हैं, जो सिंड्रोम है, जो बीमारी है, उसका क्योर करते हैं। जैसे मान लीजिए कोई दिक्कत हो गई है तो हम क्या करेंगे, उसको सब्सिडी देने लग जाएंगे, डोनेशन देने लग जाएंगे, मॉनिटरी सपोर्ट कर देंगे। अरे इससे नहीं काम होगा, दे नीड एम्पावरमेंट। उनके, उन, उनके क्या, उनको क्या चाहिए, उनको चाहिए कि उनको सशक्त बनाया जाए, उनको आगे लाया जाए, उनको सिखाया जाए, ठीक है, इस चीज़ की जरूरत है, उनको डोनेशन की जरूरत नहीं है। मछली पकड़ के मत दीजिए, उसको मछली पकड़ना सिखाइए, कहने का मतलब ये है, समझ गए। तो ये भी चीज़ जो है देखने को मिलता है, ये भी एक इशू है, तो उसको सिंड्रोमिक क्योर हम लोग कर देते हैं, ठीक है। इसके अलावा कहते हैं कि लास्ट पॉलिसी जो है इसके बारे में दो हज़ार छह में आया था डिसेबल्ड लोगों के लिए, और अभी हम लोग दो हज़ार तेईस में चल रहे हैं, अब चौबीस में घुसने वाले हैं, ठीक है।
चौबीस में घुसने वाले हैं। आप किस ईयर में देख रहे हैं मुझे बताइए इस चीज़ को, ठीक है। चलिए, तो आप कमेंट में लिखिएगा इस चीज़ को। तो आप देखिए कि इतना दिन हो जाते हैं पॉलिसी बने हुए, ठीक है। तो इस चीज़ ये भी एक जो है फोकस गवर्नमेंटल इशू जो है गवर्नेंस के लेवल पे देखने को मिलता है। इसके बाद जो है इसमें और क्या इशू देखने को मिलता है गवर्नमेंट के लेवल में, गवर्नमेंट जो है they do not focus over attitudinal solution, उसके एटीट्यूडनल सॉल्यूशन के ऊपर फोकस नहीं करती है गवर्नमेंट। ये भी चीज़ जो है मतलब एटीट्यूड में चेंज रही है। मैंने क्या कहा कि उनको एक तरीके से उनको बराबरी का भाव उनके साथ रखिए, सिंपैथी नहीं दिखाइए, उनको सिंपैथी की जरूरत नहीं है, बात समझ रहे हैं। तो गवर्नमेंट को भी इसके लिए जो है काम करना चाहिए, जागरूकता फैलानी बहुत ज़्यादा जरूरी है। एक आईईसी स्कीम है जिसमें इंफॉर्मेशन, एजुकेशन और कम्युनिकेशन इसकी बात जो है की जाती है। They give focus only on information delivery, इसमें सिर्फ इंफॉर्मेशन की डिलीवरी होती है, इनका जो रियल प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन इनको इससे नहीं मिल पाता। तो ये भी एक इशू आप देखने को मिलता है आपको, ठीक है। आगे जो है वो कहते हैं कि बजटरी एलोकेशन जो है बहुत कम है, that has been very less. Fund utilization is also very less. Fund, अब देखिए एक तो बजटरी एलोकेशन कम होता है, पैसा ही कम मिलता है, ऊपर से जो पैसा मिलता है उसको भी रखे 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 कोई काम नहीं करते वो, मतलब उसका यूटिलाइजेशन भी नहीं हो पाता है सही से। तो ये भी एक इशू देखने को मिलता है, ठीक है। मतलब बजट का एलोकेशन भी ज़्यादा होना चाहिए, पैसा मिलना भी ज़्यादा चाहिए और पैसे को यूटिलाइज भी सही तरीके से करना चाहिए, रखने से कोई फायदा नहीं है, समझ गए। आगे बढ़ते हैं। Most of the schemes have missed the target. कहा जाता है कि जितने भी स्कीम आते हैं उसमें मैक्सिमम जो है वो अपने टारगेट को मिस कर लेते हैं। जैसे कि एग्जांपल के लिए एक्सेसिबल इंडिया स्कीम करके आया था, ये स्कीम दो से तीन बार जो है अपने टारगेट को क्या किया है, मिस किया है, ठीक है, समझ गए, missed the target two three times. कौन सा, एक्सेसिबल इंडिया स्कीम, ठीक है। और क्या आता है इसमें इशू, इसमें आता है कि एजुकेशनल जो रिजर्व्ड सीट है that are not fulfilled. Education में इनको रिजर्वेशन मिलता है लेकिन वो फुलफिल नहीं हो पाता है। आप देखिए मैंने क्या कहा, एजुकेटेड कितने लोग हैं, आधे लोग एजुकेटेड हैं, फिर भी एजुकेशनल जो सीट है वो भर नहीं पाता, लोग पढ़ने को क्या है तैयार नहीं है। कहने का मतलब ये, यानी सरकार को जो है अगर आपने रिजर्वेशन दिया है उनको एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में, तो उठा करके ले जाकर के एडमिशन भी तो करवाइए, उसको इस चीज़ के लिए प्रेरित भी तो करिए, वो भी काम करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए आगे कहते हैं कि less focus by government to create interest among private sector for disabled. अब प्राइवेट सेक्टर जो है उसका तो कोई इंटरेस्ट ही नहीं है इनके ऊपर, वो समझती हैं कि ये पॉपुलेशन कम है तो यहाँ हमारा जो है फायदा जो है वो जनरेट नहीं होगा, उनको प्रॉफिट जनरेट उनको यहाँ से नहीं होगा। लेकिन ऐसा नहीं है, यहाँ पे भी जो है बहुत सारी चीज़ें हैं जो ज़रूरी नहीं है कि डिसेबल्ड लोग ही उसका यूज़ करें। कई बार एक स्वस्थ आदमी भी बीमारी की अवस्था में उन सब चीज़ों की यूज उन सब चीज़ों को यूज करता है। जैसे मान लीजिए जैसे फिजिकल लेवल पे अगर उसको सपोर्ट देना है, चाहे मान लीजिए कि कुर्सी हो गया अलग अलग तरीके का, स्टिक्स आते हैं पकड़ के चलने के लिए, है ना। तो अब ये देखिए एक तरीके से डिसेबल्ड लोगों के लिए भी बना है, लेकिन ये एक रोगी आदमी, यंग एज का भी आदमी है, पैर में चोट लगा है तो भी स्टिक लेके चलेगा, बूढ़ा हो गया है कोई व्यक्ति वो भी लेके चलेगा। तो इस सब तरीकों से मतलब प्राइवेट सेक्टर को जो है थोड़ा सा इस पे ध्यान दिया जाना चाहिए, समझ गए। तो प्राइवेट सेक्टर को इंटरेस्ट अगर पैदा करेगा गवर्नमेंट, तो प्राइवेट सेक्टर इसमें अगर अपना इन्वेस्टमेंट कर दिया तो इसका क्योर जो है ज़रा जल्दी मिल, देखने को मिल सकता है, ठीक है। <coughs> इसके अलावा जो है Disability के ऊपर जो है ब्यूरोक्रेटिक एपैथी देखने को मिलता है। जो ब्यूरोक्रेट लोग हैं उनकी एपैथी है, उनका जो है मन ही नहीं होता है इसके लिए काम करने का, ठीक है। So bureaucratic apathy apathy is also an issue regarding this. अब देखते हैं कि क्या मेजर जो है गवर्नमेंट ने लिए हैं। देखिए मेजर बेसिकली जो है वो दो जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है right of persons with disability act 2016 का, ठीक है। ये एक जो मेजर है वो गवर्नमेंट के द्वारा लिया गया था, और दूसरा national draft policy for person with disability, ये बहुत ये दोनों इंपॉर्टेंट है, इसके फीचर्स को भी हम अभी देखने वाले हैं। इसके साथ में जो तीसरा जो है मिसलेनियस स्टेप, इसमें और भी बहुत सारे पॉइंट जो है वो हम अभी देखने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं इसका पहला पॉइंट, ये है right of person with disability 2016। देखिए गवर्नमेंट ने जो मेजर लिए हैं उसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक जो ये right of person with disability act 2016 को पास किया है, तो इसके कुछ फीचर्स हैं। तो पहला फीचर क्या है इसमें, number of recognised disability increase from 7 to 21। पहले सात ही ऐसी बीमारियां, ऐसी Disability थी जिसको Disability के रूप में कंसीडर किया जाता था, अब इसको बढ़ा करके जो है वो क्या कर दिया गया है, 21 कर दिया गया है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जैसे मान लीजिए मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले कहा कि हीमोफीलिया, थैलेसीमिया, ये सब भी इसमें ऐड हो गया है, तो यानी कि ऐसा ऐसा नाम जो है पहले केवल सात ही थे, अब ये लिस्ट बढ़ करके 21 हो गया है, ठीक है। चलिए अगला जो कहते हैं कि reservation in government jobs for them increase from three percent से बढ़ के इसको 4% कर दिया गया है। एजुकेशन इन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में 3% से बढ़ा के 5% कर दिया गया है। ये भी इनके लिए जो है वो गवर्नमेंट ने स्टेप लिया है। इसके अलावा फ्री एजुकेशन दिया गया 18 साल तक इनको, 18 साल की उम्र तक इनको क्या है, एजुकेशन फ्री है। To give financial support created national and state fund, national level पे भी और स्टेट लेवल पे भी जो इनके फंड बनाए गए हैं। अब आप कहेंगे ये तो स्टेट सब्जेक्ट है तो सेंट्रल लेवल पे कैसे बन गया? नहीं, सेंट्रल लेवल पे इसलिए बन गया क्योंकि जो देखिए डीपीएसपी में भी आर्टिकल 41 कहता है, तो वहां से भी जो है वो ले सकता है, लेकिन सेंटर जो है कुछ ना कुछ फंड तो सबको देगी ना, एट द एंड तो वो भी तो जनता है। नेशनल लेवल पे अगर कुछ फंड बनता है तो वो है, लेकिन उसका जो मेन क्या कहते हैं, मेन फोकस जो है वो स्टेट का होता है उसके ऊपर। नेशनल भी प्लान बना सकती है, लेकिन वो जो है वो उसका असिस्टेंस का काम करेगी, लेकिन मेन प्लान जो है स्टेट बनाती है। ये चीज़ आप याद रखिएगा। तो थोड़ा सा फाइनेंशियल सपोर्ट जो है नेशनल लेवल पे भी दिया जाता है। बहुत सारे ट्रस्ट हैं, बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस हैं, वो लोग भी इसके लिए काम करते हैं। तो स्टेट फंड भी और नेशनल फंड भी इसमें सहायता प्रदान करते हैं, फाइनेंशियल सपोर्ट का काम करती है। इसके अलावा अगला है ensuring the government and private buildings are accessible to disabled person. अब जो गवर्नमेंट या प्राइवेट बिल्डिंग बनाई जाती है उसको जो है इंश्योर किया जाता है कि उसमें जो है डिसेबल्ड लोग भी जा सके आसानी से, उसमें जो है स्टेयर्स भी बने हों, उसमें लिफ्ट भी बने हों, उसमें रैम्प रैंप भी बना हो, ठीक है। कभी अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो ये जाकर एक दिन एम्स में जाकर के देखिए, वहाँ आपको मिल जाएगा। वहाँ पे मतलब सीढ़ी भी मिलेगी, जीना जिसको बोलते हैं ना, स्टेयर्स, स्टेयर्स भी मिलेगा। उसके साथ में आपको रैंप, जितना तल्ला बना होगा, जितना भी मंजिल बना होगा, ऊपर तक रैंप जाएगा, ठीक है। रैंप भी होगा उसमें, लिफ्ट भी होगा उसमें, एक्सलेटर भी होगा उसमें, तो इसलिए इसे व्यवस्था की जाती है, ठीक है, ताकि मतलब ये एक तरीके से डिसेबल्ड फ्रेंडली हो सके। तो ये भी एक पॉइंट जो है गवर्नमेंट की तरफ से जो है स्टेप लिया गया है। और जो है this act is in line with UN convention on the right of person with disability. तो UN convention on the right of PWD जो है, public with disability, person with disability जो है, इसके इसका जो भी इसका जो भी कहना है, इसका जो भी लाइन इन्होंने दिया हुआ है फॉलो करने के लिए, जो भी सेट ऑफ रूल्स हैं, उसके हिसाब से ही जो है प्लान सरकार ने बनाया है, ठीक है। अगला आता है national draft policy for person with disability. देखिए ये नेशनल ड्राफ्ट पॉलिसी जो है person with disability, इसका जो कुछ फीचर है उसके बारे में सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं। देखिए ये कहता है कि policy focuses on prevention and early intervention. देखिए जैसे मैंने कहा कि ये जो पॉलिसी है ये प्रिवेंशन भी करती है और जो आ, क्या कहते हैं प्राथमिक जो उसका जो सहायता होना चाहिए, इंटरवेंशन जो होना चाहिए, उसमें ये जो है पॉलिसी बनाती है। पॉलिसी का फोकस उसी के ऊपर होता है, ठीक है। फिर है focuses on creation of more jobs in government and private sector. देखिए गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर में ज़्यादा से ज़्यादा जॉब जो हैं जो इनके लिए आरक्षित हों, इनके इनके मतलब PW person with disability के लिए आरक्षित भी हों और उनको मिले भी ऐसा जॉब जो है वो उनकी संख्या बढ़ा दी गई है, ठीक है, पब्लिक सेक्टर में भी और प्राइवेट सेक्टर में भी, समझ गए। चलिए आगे देखते हैं कि कहते हैं कि mobilising voluntary sector who actively participate to work with PWD, मतलब ऐसे सेक्टर, ऐसे लोग, ऐसे संस्थाएँ जो person with disability के साथ काम करना चाहती हैं, अब उनको भी जो है मोबिलाइज करके लाया जा रहा है, उनको जो है वो एक जगह पे लाया जा रहा है ताकि इन लोगों को जो है सही जगह पे अ, मतलब रोजगार मिल सके, सही जगह पे वो पार्टिसिपेट कर सके, समझे। अब जैसे कोई व्यक्ति है जो पैर से चल नहीं सकता मान लीजिए, लेकिन उसका हाथ है, तो अब क्या कर सकता है? मान लीजिए कढ़ाई करने का काम है, कहीं पे बटन लगाने का काम है, कहीं पे हाथ का कोई हथकरघा वाला काम है, है ना, हैंडीक्राफ्ट वगैरह बनाने का काम है, तो वो तो कर सकता है, समझ गए इस चीज़ को। तो पढ़ा सकता है, है ना। तो इस तरीके से ये चीज़ों को समझना पड़ेगा। तो जो संस्था है, जो जैसे सरकार भी जो है इस पॉलिसी के अंदर जो ये काम कर रही है। साथ में एक, एक चीज़ और इसमें है कि ए, कुछ और भी मेजर्स लिए गए हैं जिससे सोशल सिक्योरिटी को जो है वो कंफर्म किया जा सके, सोशल सिक्योरिटी बनाए रखने की भी व्यवस्था की गई है। इसके अलावा जो है इसकी माइक्रो फीचर्स की अगर हम बात करें तो उसमें कहते हैं कि sign language in every hospital, है ना, जहाँ जहाँ पे ज़रूरत है वहाँ पे जो है साइन लैंग्वेज की भी व्यवस्था की गई। मान लीजिए कोई सुन नहीं सकता है, कोई देख नहीं सकता है, तो उसके लिए साइन लैंग्वेज जो है वो होता है ना, लुई ब्रेल ने जो बनाया था ब्रेल लिपि, तो उससे जो है वो पढ़ने की व्यवस्था की गई है। अगर कोई सुन नहीं पाता है तो उसको इशारे करके जो समझाते हैं, साइन लैंग्वेज बोलते हैं उसको, है ना, तो उस तरीके से तो ये चीज़ का व्यवस्था भी हॉस्पिटल वगैरह में किया गया है। फिर डेडिकेटेड स्पोर्ट्स सेंटर उनके लिए बनाए गए हैं, है ना, ये सब प्लान के अंदर है, ठीक है। ये जो प्लान मैंने बताया नेशनल ड्राफ्ट पॉलिसी, उसी के अंदर है ये सब सब, ठीक है। चलिए अगला है कि making cinema halls, museum, auditorium, hospitals etcetera disabled friendly. मैंने अभी बताया कि उसमें सब कुछ में जो है एक्सेस एक्सेसिबल होगा, ठीक है, डिसेबल्ड फ्रेंडली होगा, वॉशरूम उनके लिए स्पेशली होगा, जाने आने की व्यवस्था स्पेशली होगा, ठीक है, ये सब चीज़ों की व्यवस्था की जाती है। Guidelines to modify personal vehicles, उनका जो पर्सनल व्हीकल को जो मॉडिफाई कराएंगे उसका भी गाइडलाइन जारी किया जारी किया गया। जैसे स्कूटी होता है, आप देखिए होइएगा कि अगर कोई डिसेबल पर्सन है तो स्कूटी को मॉडिफाई करवा लेता है, ऐसे दो चक्का होता है स्कूटी में, लेकिन ये व्यक्ति क्या करता है, पीछे वाले चक्के में दो चक्का लगवा लेता है और आगे इसको ट्राई ट्राई व्हीलर बना देता है, तीन व्हील पे चलने वाला, ठीक है, समझ गए इस चीज़ को। तो इस तरीके से व्हीकल का जो मॉडिफिकेशन भी ये लोग करवा सकते हैं, उसका गाइडलाइन है, ठीक है। फिर है कि maintaining year wise data for person with disabilities का जो है मेंटेन भी किया जाता है डेटा का, ये सब भी प्लान जो है वो माइक्रो फीचर में लिखा गया है, ठीक है, उसको भी बनाने का मतलब उसको भी फॉलो करने की बात की जाती है। अगला जो मिसलेनियस है उसमें और बहुत सारे टॉपिक आएंगे, इसमें मतलब बहुत सारे जो स्टेप्स हैं, वो पहला स्टेप है कहते हैं कि प्रमोटिंग इंक्लूसिव एजुकेशन, उनका इंक्लूसिव एजुकेशन के लिए प्रमोट किया जाता है। जैसे आप देखिएगा कि बहुत मतलब स्कूल सब में ये ये कर दिया गया कि जो इस तरह के बच्चे होते हैं उनका एडमिशन जो है वो होगा बिना किसी कोटा के, बिना किसी क्या कहते हैं उसको, बिना पैसा लिए, कई जगह पे फ्री होता है इसका एजुकेशन। तो ये इस एजुकेशन को प्रमोट करने की बात होती है। प्राइवेट में भी होता है, हर प्राइवेट जो इंस्टीट्यूट है ना वहाँ पे ऐसे बच्चों को लेना कंपल्सन कर दिया है, ठीक है। इसके अलावा जो है प्रोवाइडिंग बेटर हेल्थ केयर, वहाँ उनको हेल्थ केयर अच्छा मिल सके उसकी भी व्यवस्था जो है की गई है। Focusing on public person with disability during disaster, disaster के दौरान इसका स्पेशल ख्याल किया जाता है, ठीक है। कोई व्यक्ति जो है पीडब्ल्यूडी से अगर ये है क्या कहते हैं से ताल्लुकात रखता है, person with disability है, तो उसका जो है वो स्पेशल फोकस होता है लोगों का उसके ऊपर, ठीक है। साथ में coordinated action between various ministries and stakeholders, बहुत सारे मिनिस्टर स्टेक होल्डर इनके अपने आपस में जो है मध्यस्थता करके इनके साथ इनकी सहायता के लिए आगे आते हैं। फिर जो है।
अगला पॉइंट है कि increasing accessibility to assistive device, कुछ बहुत सारे डिवाइस बनाए गए हैं इनके लिए। जैसे आप देखिएगा कि नोट का जांच करने के लिए भी जो है इनके लिए स्पेशल एक डिवाइस बनाया गया, जो बोल देगा, जो लाइट निकल जनरेट करेगा कि असली है कि नकली है, ठीक है। तो इस तरीके का डिवाइस हो गया। नोट पे भी आप पहले देखे होइएगा कि इनके लिए स्पेशल बनाया गया था, उभार होता था, है ना, तो वो चीज़ को ध्यान रखिए, इन इन्हीं लोगों के लिए, इम्पेयर्ड लोगों के लिए बनाया गया था। <coughs> फिर देखता देखा जाता है कि scaling up training, education and research in the field of disability. हाँ, मतलब डिसेबल्ड लोगों के को असिस्ट करने के लिए इस फील्ड में जो है स्पेशल रिसर्च, इस फील्ड में स्पेशल एजुकेशन, स्पेशल ट्रेनिंग की व्यवस्था की गई है, ताकि लोग इसको पढ़ें, जानें, सीखें और ऐसे लोगों को सही तरीके से डील कर किया जा सके, ठीक है। समझ गए इस चीज़ को। फिर इतना सब कुछ आपको समझ में आ गया होगा, तो कुल मिलाकर के क्या हमने किया, कोशिश क्या किया गया, फिजिकल एम्पावरमेंट हो, इकोनॉमिक एम्पावरमेंट हो, एजुकेशनल एम्पावरमेंट हो और सोशल एम्पावरमेंट हो, ठीक है। जहाँ तक फिजिकल एम्पावरमेंट की बात है, उसमें क्या कहते हैं कि इसमें assistant assistance to the disabled person for purchase, fitting of aids and assistive devices, ठीक है, एडीआईपी बोलते हैं इसको, ठीक है। अब ये क्या होता है कि उनको असिस्ट किया जाता है, उनको सहायता दी जाती है ताकि वो कुछ नया जो डिवाइस है, जो उनका एड है, वो खरीद सके। मान लीजिए कोई बहरा है तो हियरिंग एड खरीदेगा, कोई अगर चल नहीं पाता तो मान लीजिए वो बैसाखी खरीदेगा या व्हील चेयर खरीदेगा, तो इस चीज़ के लिए पैसा दिया जाता है या कुछ सहायता की जाती है। तो ये हो गया फिजिकल एम्पावरमेंट। अगर सोशल एम्पावरमेंट की बात करें तो एक कैंपेन चलाया गया, एक्सेसिबल इंडिया कैंपेन एआईसी, ठीक है। दूसरा कहते हैं कि एक यूडीआईडी है, है ना, uni unique disability identification project, इसकी भी जो है शुरुआत की गई, ठीक है, इसको भी बनाया गया। फिर अगर इकोनॉमिक एम्पावरमेंट की बात करें तो national action plan for skill training of person with disability, ये भी बनाया गया, ठीक है। इसके बाद में आ, क्या कहते हैं, कंसेशनल लोन जो है, इंटर जो ऐसे इंटरप्रेन्योर्स जो विकलांग हैं या दिव्यांग हैं उनको जो है वो दिया जाने लग गया, ठीक है। कंसेशनल लोन तो उनको इंटरेस्ट जो है वो सुविधा मिल जाती है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं कि scholarship for students with disability, ऐसे स्टूडेंट जो दिव्यांग हैं उनको स्कॉलरशिप दिया गया, उनको रजिस्ट्रेशन जो है सही से आ, मतलब कम पैसे में कम किया गया, उसका फीस का व्यवस्था किया गया, ठीक है। ये सब चीज़ें जो है सरकार ने एजुकेशनल एम्पावरमेंट की दिशा में किया है। साथ ही एक स्कीम है दीनदयाल उपाध्याय डिसेबल्ड रिहेबिलिटेशन स्कीम, तो इसकी भी व्यवस्था जो है उन्होंने सरकार ने की है, ठीक है। तो ये सब नाम जो है और ये सब जो कॉन्सेप्ट है इसको याद रखिएगा। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि what are the issue with this draft policy. ऐसे ड्राफ्ट पॉलिसी के साथ में कुछ इशू हो जाते हैं, उसकी बात हम लोग करते हैं। जैसे ये जो ड्राफ्ट पॉलिसी है जिसका रीइटरेशन ऑफ 2016 एक्ट ऑफ पीडब्ल्यूडी, 2016 में जो एक्ट बनाए गए थे पीडब्ल्यूडी का, उसका ही रीइटरेशन है, उसी को फिर से रीइटरेट कर दिया गया, फिर से वही चीज़ को दोहरा दिया गया है। क्या हुआ मतलब, अब इसमें ये कहते हैं कि पॉलिसी इज दिल्ली सेंट्रिक, यानी 70% of the beneficiary are from Delhi. समझ रहे हैं इस चीज़ को, दिल्ली सेंट्रिक है मतलब आप समझ लीजिए कि आधा से ज़्यादा, मतलब सेवेंटी, सेवेंटी परसेंट, आधा से तो बहुत ज़्यादा हो गया, ठीक है। तो ये जो है दिल्ली से ही बिलोंग करते हैं, समझ रहे हैं इस चीज़ को, दिल्ली से ही बिलोंग करते हैं, ठीक है। एक चीज़ और, ये 2016 नहीं है, ये 2006 होगा, ठीक है, 2006। अब देखिए दो हज़ार, टू थाउजेंड सिक्स, अब आगे बढ़ते हैं तो 70% से ज़्यादा लोग दिल्ली, दिल्ली सेंट्रिक है, दिल्ली से थोड़ा आगे भी निकलिए। No doctor involve in the committee, committee में कोई डॉक्टर ही नहीं था जो पॉलिसी बनाई गई उसमें, ठीक है, तो ये भी चीज़ गलत है। फिर उसके अलावा lack of inner ministerial coordination, अंदर के जो मिनिस्ट्री है उसके आपस में तालमेल नहीं है। No focus increasing on the funding for PWD, उनके फंक्शन के लिए जो है कोई पीडब्ल्यूडी का फंक्शन के लिए कोई फंडिंग का इंक्रीज नहीं किया गया है। No increase in pension amount, pension amount भी जैसे का तैसे है। Silent on the repealing of all types of guardianship that deaf and blind people जो है उनको, उनके लिए जो है गार्जियनशिप जो होना चाहिए, ठीक है, तो उनके लिए भी जो है व्यवस्था सही तरीके से नहीं की गई है। बात समझ रहे हैं, मतलब पेंशन भी नहीं बढ़ाया गया, जो और जो आ, क्या कहते हैं, जो क्या कहते हैं गार्जियनशिप जो एक, एक तो उस पर सरकार चुप है, silent on repealing all of the types of guardianship that deaf and blind people wants. मतलब अगर डीफ और ब्लाइंड पीपल को बच्चा गोद लेना है तो उसके लिए जो रूल बनाया जाएगा उसके उस पर सरकार चुप है, या फिर उसके ऊपर कुछ सरकार जो है सही तरीके से एक्शन नहीं ले रही है। बात समझिए इस चीज़ को, तो ये भी एक पॉइंट है, इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। चलिए, मतलब उसको रिपील नहीं कर रही है, जो जो गार्जियनशिप होता है ना उसमें डीफ और ब्लाइंड पीपल को उसमें इंक्लूड नहीं कर रही है, या फिर उनको बहुत डिफिकल्टी होती है। समझ गए, आपको समझ में आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है, इसका वे फॉरवर्ड है we do not need the one size fit to all approach, we need the specialised solution. एक ही जूता जो है, एक ही साइज का जूता सबके पाँव में फिट कर दें, ये सही अप्रोच नहीं है। हमको स्पेशलाइज्ड सॉल्यूशन चाहिए। क्या मतलब, there is a need of change from charity to right based approach. यहाँ पे चैरिटी नहीं, यहाँ पे उसको राइट देने की व्यवस्था होनी चाहिए, उसको खैरात नहीं चाहिए, उसको अधिकार चाहिए, ठीक है। There is need to shift the governance giving pension to empowerment of PWD. मतलब क्या कि मतलब गवर्नमेंट को जो है ना, गवर्नेंस को शिफ्ट करना चाहिए ताकि giving pension to empower, pension के बदले उनको एम्पावरमेंट कीजिए, ठीक है। और कहते हैं कि we need to make them part of the inclusive growth story, inclusive growth का जो उसको है पार्ट बनाइए। और क्या कहते हैं उसके बाद में, बस उसको पार्ट बनाना है, उसको जो है साथ लेकर के चलना है, ठीक है। बस इतना ही आपको ध्यान रखना ताकि वो भारत की इंक्लूसिव ग्रोथ स्टोरी का जो है वो एक पार्ट बन सके। और उसके बाद में ट्राई टू राइट इट, खुद से लिखो यार, है ना, उसका जो कंक्लूजन है वो खुद से लिखो बस। तो आज के लेक्चर में इतना ही, और जो कुछ भी लिखा है उसको कमेंट बॉक्स में जरूर लिख देना, साथ में ही लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलना, सब्सक्राइब जरूर कर लेना और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक है, साथ ही इसको आप जी स्कैन करके पहुंच सकते हैं। तो आज के लेक्चर में इतना ही। Take care, bye bye, all the very best. Background पे ध्यान मत दो, बैकग्राउंड में ऐसे ही बजता रहता है, ठीक है। आपको पढ़ने से मतलब है, पढ़िए, नोट्स बनाइए, और अगर अच्छा लग रहा है तो एक बार नीचे प्रेजेंट भी लिख दीजिएगा। आप अगर आप देख रहे हैं, अगर आप कंटिन्यू अगर आप देख रहे हैं तो आप प्रेजेंट लिखिएगा, ठीक है। कोई व्यक्ति अगर डेली एक लेक्चर कम से कम देख रहा है और अपने आ, मतलब इसको एक रूल बना लिया है कि हम डेली यहाँ से लेक्चर देखेंगे और नोट्स बना रहे हैं, तो प्रेजेंट लिखिए यहाँ पे, या फिर ऐसा कुछ नोटेशन दीजिए, I present, I I completed this video, ऐसा करके लिखिए कमेंट बॉक्स में। इससे मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा, कोई तो देख रहा है मेरा वीडियो कि मैं ऐसे फालतू में बना रहा हूँ, ठीक है, ऐसा नहीं, ठीक है। तो आप लोगों की सहायता से ही हम लोग भी आगे बढ़ेंगे, और दोस्तों को भी बताइए इसके बारे में, ठीक है। चलिए बात खत्म होती है, बहुत बोल दिया, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। Take care, bye bye, all the very best for the future.